स्वागत है आप सभी का tech study ITI YouTube channel में। IREL इंडिया लिमिटेड में ITI डिप्लोमा और ग्रेजुएशन के लिए वैकेंसी आई हुई है, जो कि एक तरह की परमानेंट जॉब है। ITI के लिए ट्रेड्समैन की वैकेंसी है। तो अगर आप यहाँ पे एलिजिबल हैं तो इसका फॉर्म कैसे ऑनलाइन फिलअप करना है, डिटेल वीडियो हमने ऑलरेडी बना दिया था, जिसको आपने देख भी लिया होगा नोटिफिकेशन में। अगर नहीं देखा है तो आप चाहें तो चेकआउट कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में उसकी लिंक है। अप्लाई करने का लिंक भी हमने डिस्क्रिप्शन में दे दिया, आप वहां से क्लिक करके डायरेक्ट इस पेज पे आ सकते हैं और अप्लाई कर सकते हैं। स्टार्टिंग डेट आप देख सकते हैं 17 जून से फॉर्म स्टार्ट हुआ है, 7 जुलाई इसकी लास्ट डेट है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कंप्लीट इसका पूरा एडवर्टाइजमेंट है, ठीक। यहाँ फ्रेश कैंडिडेट यहाँ पे लॉगिन के लिए अपना क्रिएट कर सकते हैं। यहाँ पे रजिस्ट्रेशन प्रोसेस है आपका बनाने के लिए, ठीक है। ऊपर भी यही सेम चीज़ दिख रहा है, तो आप कहीं भी क्लिक करके स्टार्ट कर सकते हैं। फ्रेश कैंडिडेट पे क्लिक करते हैं लॉगिन करने के लिए, अगर आपको अप्लाई करना है सेम स्टेप्स आपको भी फॉलो करने होंगे। अपने ही मोबाइल फ़ोन से आप अप्लाई कर सकते हैं आसानी से। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में टेलीग्राम Tech Study ITI पे ज़रूर जुड़ जाइएगा। यहाँ पे देखिए पोस्ट अप्लाइंग फॉर सबसे पहले आपको सेलेक्ट करना है। ऊपर देखेंगे graduate trainee finance, graduate trainee HR, diploma trainee technical, junior supervisor, personal secretary. अब यहाँ पे tradesman training ITI OSCOM unit Odisha for any of the projects of company. Then फिर tradesman training ITI Chavara unit Kerala, tradesman training ITI ये है आपका मनवाला कुरिची यूनिट तमिलनाडु का। तो सपोज़ करिए आप जहाँ भी अप्लाई करना चाहें उसको आप सेलेक्ट कीजिएगा। हम यहाँ पे PC six चूज करते हैं ट्रेड्समैन ट्रेनिंग उड़ीसा के लिए। कैंडिडेट नेम, अब यहाँ आपको क्या करना है, पहले सेलेक्ट पोस्ट करना है। फिटर है, electrician, instrumentation, attendant, operator, chemical plant, ये चार ट्रेड यहाँ पे एलिजिबल हैं। आपका जो ट्रेड हो आप यहाँ पे चूज कर लीजिएगा। इसके बाद आपको अपना नाम फिलअप करना है, date of birth fill up करना है, ईमेल आईडी आपको फिलअप करनी है अपनी, ठीक है। देन री इंटर करनी है ईमेल आईडी, पासवर्ड बनाना है आपको एक मिनिमम 4 कैरेक्टर का, मोबाइल नंबर आपको डालना है अपना, यहाँ आपको यस करना है, देन आपको सबमिट कर देना है, ठीक। इतना फिलअप कर लेते हैं हम। यहाँ सभी डिटेल्स हमने फिलअप कर दी है। अभी हम इस पर सबमिट पे क्लिक करेंगे। जैसे आप सबमिट पे क्लिक करेंगे यहाँ पे देखिए आ गया successfully registered and acknowledgement has been sent to your email ID, now you can log in using your email ID and password. अब आपने जो पासवर्ड डाला था 4 करेक्टर 5 करेक्टर जो भी आपने डाला था वो एंड आपकी ईमेल आईडी से आप यहाँ पे डायरेक्ट लॉगिन कर सकते हैं। प्रोसीड टू लॉगिन पे क्लिक करेंगे, यहाँ आप ईमेल आईडी डालिएगा, यहाँ पे आप पोस्ट अप्लाइड एंड यहाँ पे पासवर्ड और आपका लॉगिन हो जाएगा। देखिए जैसे आप सबमिट करेंगे लॉगिन करके, यहाँ पे टोटल आपके 1 2 3 4 5 पाँच स्टेप्स आएंगे जिन्हें आपको कंप्लीट करना होगा। देखिए लिखा है ना, ये सारे स्टेप्स आपको यहाँ क्या करने होंगे, कंप्लीट करने होंगे। पहला है फिल एप्लीकेशन, सेकंड है uploading photograph and signature, then है अपलोडिंग डॉक्यूमेंट्स, यहाँ पे preview application, then print application. तो सबसे पहले यहाँ क्लिक कर लेते हैं फिल एप्लीकेशन पे।
फिल एप्लीकेशन में आपका personal detail, then qualification, experience detail and additional details आपको फिलअप करनी होंगी। Click here to personal detail. यहाँ पे आप देखेंगे आपको कम, अपनी कंप्लीट जो है पर्सनल डिटेल यहाँ पे फिल करनी है। फादर्स नेम हो गया, स्टेट किस स्टेट से आप डोमिसाइल बिलोंग करते हैं, वो सब कुछ आपको क्या करना है, एकदम एक्यूरेट आपको फिल करना है, कोई इसमें मिस्टेक आपको नहीं करनी, अदरवाइज़ आप यहाँ पे प्रॉब्लम में आ सकते हैं। अच्छा, आप उड़ीसा के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो स्टेट आप देखेंगे दो रहेगा, एक भुवनेश्वर एक कटक। आप दो ही जगहों पे एंट्रेंस एग्जाम के लिए या रिटन एग्जाम के लिए दे सकते हैं, ठीक है। इसी तरीके से यहाँ फादर्स नेम है, ये भी आपको सेलेक्ट करके फिलअप करना है। मैं कंप्लीट फिलअप कर लूँगा। एड्रेस आपको फिलअप कर देना है, देन परमानेंट एड्रेस अगर दोनों सेम है तो यहाँ पे आपको क्लिक करके उसको फिलअप कर देना है। ईमेल आईडी आपको पहले से दिखी रही है, मोबाइल नंबर ये आपका पहले से फिलअप रहेगा। देन आपका जो मैरिटल स्टेटस, नेशनलिटी, ये सब कुछ आपको फिलअप कर देना है, ठीक है। अगर आप यहाँ पे परमानेंट एम्प्लॉय हैं IRL के यस करिएगा, अदरवाइज नो करिएगा। कुछ चीज़ें हम आपको यहाँ पहले बता दें, एक्स सर्विसमैन आप नो करिएगा अगर नहीं है तो। मैरिटल स्टेटस आप ज़रूर बताइएगा अपना क्या है, नेशनलिटी चूज कीजिएगा, ठीक है। अगर आपने VRS लिया गवर्नमेंट या PSU से, वो आपको यहाँ पे डालना है। ये सब चीज़ें आप जो है, are you applying under compassionate, तो ये भी आप यस मत करिएगा। कई बार आप लोग गलती से यस कर देते हैं और आपके पास ये चीज़ें होती नहीं है। कंपैशनेट अपॉइंटमेंट का मतलब होता है कोई IREL का एम्प्लॉई हो, वो किसी एक्सीडेंट या किसी चीज़ में अगर वो ख़त्म हो गए हैं, उनकी डेथ हो गई हो, तो उनके कोई डिपेंडेंट जो होते हैं वो होते हैं कंपैशनेट कैटेगरी के अपॉइंटमेंट, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आप ध्यान रखिएगा, इसको फिलअप कर लेते हैं। पर्सनल डिटेल फिल हो जाने के बाद आपको सेव पर्सनल पर्टिकुलर्स पे क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे आप देखेंगे आपकी डिटेल्स जो हैं वो सेव हो जाएंगी। बैक हो जाना है। देन अब आपको क्वालिफिकेशन की डिटेल अपनी फिलअप करनी है। जैसे आप क्वालिफिकेशन डिटेल पे आएंगे, यहाँ देखिए ध्यान दीजिएगा आप, ठीक है। क्वालिफिकेशन का पहले यहाँ लेवल सेलेक्ट करना, देन ऐड करना है, फिर उसकी आपको डिटेल फिलअप करनी है। जैसे यहाँ पे मैंने चूज़ किया टेंथ, ठीक है, ऐड क्वालिफिकेशन। अब जैसे आपने टेंथ यहाँ चूज़ किया, अब यहाँ पे आप टेंथ को पूरी डिटेल आप टेंथ की क्या करेंगे, दे के सेव कर देंगे। फिर आप अगले स्टेप पे जाएंगे, ट्वेल्थ की ऐड करेंगे, फिर अगले स्टेप पे जाएंगे, ITI की ऐड करेंगे। आप डिप्लोमा है, ग्रेजुएट हैं तो वो आप यहाँ पे ऐड कर देंगे। यहाँ तक आपको शायद कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, इसको भी ऐड कर लेते हैं। एक चीज़ यहाँ ध्यान दीजिए, यहाँ पे मंथ एंड ईयर पूछ रहा है, तो आप जैसे सपोज करिए टेंथ का आपका जो सेशन स्टार्ट हुआ, मान लीजिए जुलाई से स्टार्ट हुआ, तो आप जुलाई टू जून आप डाल सकते हैं। हो सकता है आपका रिजल्ट मई में आया हो, फिर भी आप इसको डाल देंगे तो इससे कोई इशू नहीं आएगा। ड्यूरेशन ऑटोमेटिक यहाँ पे आ जाएगा, नहीं आता है तो आप वन ईयर या टू ईयर जो रहे उसको चूज कर लीजिएगा। पासिंग ईयर कब रिजल्ट आया वो, बोर्ड क्या था, स्कूल कॉलेज का नाम, मार्किंग स्कीम क्या थी, कितने नंबर आपको मिले, टोटल कितने थे, वो सब कुछ आपको यहाँ पे फिलअप करना है। डिवीज़न, डिलीवरी मोड, सारा कुछ, ठीक है। इसको फिलअप करके फिर हम आपको दिखा देते हैं क्या क्या आपको फिलअप करना रहेगा।
देखिए यहाँ क्या क्या फिलअप करना है। Qualification should be as per degree या सर्टिफिकेट, जो सर्टिफिकेट में आपके क्वालिफिकेशन हो, मैट्रिकुलेशन, हाई स्कूल, इंटरमीडिएट जो लिखा हो आप उसको यहाँ टाइप कर सकते हैं। सब्जेक्ट स्पेशलाइज में आप चाहें सारे सब्जेक्ट के नाम लिख सकते हैं या आप साइंस लिख सकते हैं, सिर्फ अगर साइंस साइड से आप हैं तो हाई स्कूल वैसे आप यही रहेंगे। पीरियड यहाँ पे हमने डाल दिया दो हज़ार छः सात, तो वन ईयर का ड्यूरेशन था। पासिंग ईयर जून दो हज़ार सात डाल दिया हमने। Board university UP board, college का नाम डाल देना है। मार्किंग सिस्टम जितने पाया आपने, टोटल कितना परसेंटेज ऑटोमेटिक आ गया। डिवीज़न एंड डिलीवरी मोड में देखिए फुल टाइम है, पार्ट टाइम, करस्पॉन्डेंस, डिस्टेंस, तो आपका जैसा रहे full time, part time, correspondence और डिस्टेंस, वो आपको यहाँ पे इंटर करना है। सेव कर देते हैं क्वालिफिकेशन। जैसे आप सेव करेंगे आप देखेंगे यहाँ पे क्वालिफिकेशन आपकी ये ऐड हो गई। देन आपको फिर क्या करना है, यहाँ पे सेलेक्ट करना है आपका ट्वेल्थ या आईटीआई जो भी हो, उसके बाद आपको फिर से उसको ऐड करना है। आईटीआई को सेलेक्ट कर लेते हैं, ऐड करते हैं क्वालिफिकेशन यहाँ पे, ठीक। यहाँ भी देखिए सेम चीज़ें आपको यहाँ पे भी फिलअप करनी है। यहाँ जैसे पूछा जा रहा है देखिए, तो आईटीआई अगर आपने अप्रेंटिसशिप किया तो एनएसी आप चूज करेंगे अप्रेंटिसशिप सर्टिफिकेट से। स्पेशलाइज में आप फिटर डाल देंगे। पीरियड आपने कब से कब तक किया वो आप डाल देंगे यहाँ पे, जब से आपका सेशन जैसा चला उस हिसाब से आप यहाँ पे डाल दीजिएगा, ठीक है। सपोज करिए हम यहाँ पे डाल देते हैं, देन आपका जुलाई में हम मानते रिजल्ट आ गया एंड 2020, इस तरह से आपका हो गया। ड्यूरेशन आपकी टू इयर्स की होती, टू इयर्स हो गया। रिज़ल्ट आपका कब आया वो आपको यहाँ पे डाल देना है, ठीक। आप अपने सर्टिफिकेट के अकॉर्डिंग डालिएगा, इसमें कंफ्यूज आप बिल्कुल मत होइएगा। कोई डाउट आए तो आप कमेंट कर सकते हैं। बोर्ड या यूनिवर्सिटी में आप एन सी वी टी हैं तो N C V T, S C V T तो एस सी वी टी टाइप करेंगे। स्कूल कॉलेज के नाम पे अपने आई टी आई का नाम डालेंगे। मार्किंग सिस्टम में मार्क्स डालेंगे। टोटल मार्क्स आपके जनरली फोर्टीन हंड्रेड होते हैं। मैक्सिमम कितने थे, कितना आप पाए उसमें, वो सारा कुछ आपको यहाँ पे फिलअप कर लेना है। ये करके आपको सेव क्वालिफिकेशन पे क्लिक करना है। अभी यहाँ पे फिर से आपकी क्वालिफिकेशन जो है डिटेल वो सेव हो जाएगी। देखिए यहाँ पे दोनों डिटेल आपकी ऐड हो चुकी है, ठीक। Validate qualification and proceed to next step. अब यहाँ आपको करना है वैलिडेट इसको एंड आपको नेक्स्ट स्टेप पे प्रोसीड कर जाना है। जैसे वैलिडेट होगा, देखिए यहाँ पे वैलिडेशन हो गया। अभी यहाँ पे आ गया एक्सपीरियंस डिटेल फिल करने का, ठीक है। टू इयर्स एक्सपीरियंस आपको रिक्वायर्ड है रिलेवेंट ट्रेड में। आपका एक्सपीरियंस इंडस्ट्रियल हो सकता है, अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग, कुछ भी जो आपका हो वो आपको यहाँ पे फिलअप करना है। अगर आप करंटली वर्क कर रहे हैं सेंट्रल गवर्नमेंट, स्टेट गवर्नमेंट या autonomous body, public sector undertaking, statutory organisation या प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन, वो सब कुछ आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है। आप कहाँ पे जॉब कैसा कर रहे हैं वो आपको डालना है। सपोज करें आप प्राइवेट कर रहे हैं, प्राइवेट डालना है। एक्सपीरियंस टोटल आपका कितना हुआ है वो आपको फिलअप कर देना है, ठीक है। यहाँ पे यस आपका एक्सपीरियंस है तभी आप इसको अप्लाई कर पाएंगे। जैसे इसको करेंगे अगला स्टेप आपका आ जाएगा। जैसे इस पर आप करेंगे देखेंगे अगला स्टेप, अब यहाँ आपको वो एक्सपीरियंस डिटेल जो है वो ऐड करनी है, ठीक है। ऐड करना इस पर, ऐड पे जैसे आप क्लिक करेंगे इस तरह का आपके सामने पेज ओपन हो जाएगा। इसमें आपका कब से आपने ज्वाइन किया, कब तक आपने किया, अगर अभी भी काम कर रहे हैं तो इस बॉक्स में क्लिक कर देंगे। कैसा ऑर्गेनाइजेशन है, ऑर्गेनाइजेशन का नाम, लोकेशन, पोस्ट, पोस्ट का ग्रेड क्या है, पे स्केल कितनी है, पैटर्न क्या है पे स्केल का, वो सब कुछ आपको फिलअप करना है यहाँ पे। मैं इसको एक बार फिलअप कर देता हूँ, फिर आपको दिखाता हूँ। देखिए यहाँ पे फॉर्म का वीडियो थोड़ा लंबा हो रहा है, बट आप देख लीजिएगा। जैसे आपने कब से स्टार्ट किया, कब तक आप काम कर रहे हैं, प्राइवेट सेक्टर, कंपनी का नाम, क्या पोस्ट है वहाँ पे आपकी, सीटीसी आपका एनुअल कितना है, एवरेज एनुअल टर्नओवर आपका कितना है कंपनी का, ठीक है, वो बताना है। जिन आपको जॉब रिस्पॉन्सिबिलिटी अपनी एक्सप्लेन करनी है, एक मैंने एग्जांपल जस्ट दिया है, आपका जो जॉब रिस्पॉन्सिबिलिटी हो आप 500 कैरेक्टर में एक्सप्लेन कर सकते हैं। रीज़न फॉर एग्जिट आपको देना होता है, जैसे need more scope to grow and enhance my knowledge and skills, इस तरह से आप कुछ उसमें लिख सकते हैं। जैसे आप लिख देंगे फिर आप save experience CTC per annum in two lakh should contain at least two digit, okay ठीक है। अभी इसको आगे बढ़ाते हैं, सेव करते हैं experience detail, invalid form date. आपको ध्यान देना जो एक्सपीरियंस आपका हो आपकी क्वालिफिकेशन के बाद ही वो स्टार्ट होना चाहिए, तभी वो वैलिड एक्सपीरियंस होगा आपका। जैसे यहाँ पे देखिए एक्सपीरियंस डिटेल ऐड हो गई। अभी कुछ एडिशनल डिटेल है, आप वो चाहें तो यहाँ पे ऐड कर सकते हैं, इसमें आप चेक करिए, अगर एडिशनल डिटेल कुछ है तो उसको भी आप यहाँ ऐड कर सकते हैं। एडिशनल इन्फॉर्मेशन मांगी जा रही, if selected specify the minimum required joining time, कितना टाइम आपको लग सकता है मिनिमम वहाँ पे ज्वाइन करने के लिए। सपोज करिए वन मंथ आपको लगता है तो आप यहाँ पे देंगे वन मंथ, ठीक है। एक्स्ट्रा कोई एक्टिविटी है तो आप उसको दे सकते हैं, ये मैंडेटरी नहीं है, ठीक है। मदर टंग ये भी मैंडेटरी नहीं। एक बार यहाँ पे हम क्लिक कर लेते हैं, whether any penalty punishment no, whether any civil crime no, यहाँ पे क्लिक करते हैं, देखते हैं अगर बिना उसके फील्ड ऑप्शन मदर टंग आपको फिल करनी है तो मदर टंग आप यहाँ पे डाल सकते हैं अपनी हिंदी। अभी करते हैं, सेव हो गया, ठीक है। अभी ये आपकी पूरी डिटेल यहाँ सेव हो गई। अब आपको यहाँ पे फ़ोटोग्राफ डालना है, अपना एक सिग्नेचर डालना है, देन नेक्स्ट स्टेप पे जाना है। फ़ोटोग्राफ और सिग्नेचर आपके 20 से 50 के बी, फोटोग्राफ और सिग्नेचर आपका 10 से 20 के बी तक का होना चाहिए। कर लेते हैं अपलोड। यहाँ पे फ़ोटो और सिग्नेचर अपलोड हो चुका है। इसके बाद आपको नेक्स्ट स्टेप पे चलना है, वहाँ पे देखते हैं आपको क्या क्या चीज़ें अपलोड करनी है। यहाँ पे आपको आपका अपलोड टेंथ सर्टिफिकेट है, आईटीआई का सर्टिफिकेट है, कास्ट सर्टिफिकेट है, अपलोड एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट है। इतनी चीज़ें आपको यहाँ पे अपलोड करनी है।
यहाँ पे सारे डॉक्यूमेंट अपलोड हो गए। आप देख लीजिए यहाँ पे इन सबको 300 के बी तक का पीडीएफ रखना है। एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट आपका एक एम बी तक का हो सकता है। जैसे सेव एंड प्रोसीड आप करेंगे, यहाँ पे देखेंगे सेव टू प्रोसीड, यहाँ देखिए proceed to preview application form. इस तरह से आपके एप्लीकेशन का एक प्रिंट आउट आपके सामने दिख जाएगा। इसमें आप सब कुछ चेक कर सकते हैं कि आपका सब कुछ सही है या नहीं। अगर आपको कोई चीज़ उसमें अभी मिस्टेक लग रही हो, पूरा चेकआउट आप कर लीजिए। तो आप क्या करेंगे, एडिट एप्लीकेशन पे फॉर्म पे जाके आप उसको एडिट कर सकते हैं। इसके बाद आएगा proceed to submit application form. In case आप जनरल कैटेगरी से हैं तो आप जनरल या ओबीसी, तो आपको यहाँ पे फ़ीस पेमेंट का ऑप्शन आएगा सबमिट करने के टाइम पे। अगर आप एस सी एस टी या वीमेन कैंडिडेट हैं तो आपका ये एप्लीकेशन फॉर्म डायरेक्ट सबमिट हो जाएगा। फ़ीस पेमेंट आप आसानी से अपने credit card, debit card, UPI या नेट बैंकिंग से कर सकते हैं, जो कि है टोटल फोर सेवेंटी टू रुपीज़। तो आई होप आप कर लेंगे आसानी से। यहाँ पे प्रोसीड टू सबमिट पे क्लिक करते हैं। जैसे प्रोसीड टू सबमिट पे क्लिक करेंगे, देखेंगे यहाँ पे आ गया, क्योंकि आ, हमने ये कैटेगरी यहाँ पे एससी चूज़ की थी, हमने जस्ट एजुकेशनल पर्पज़ के लिए वीडियो बनाया था, तो इसमें आपको कोई फॉर्म जो है फ़ीस पे करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप किसी और कैटेगरी से रहेंगे, यहाँ पे आपको फ़ीस पे करने का ऑप्शन आएगा। अभी आपको क्या करना है, अब आपको सिंपली इसे प्रिंट आउट करके अपने पास रख लेना है। नीचे आप आएंगे, यहाँ I hereby accept and confirm the undertaking, आपको क्या करना है, यस कर देना है। Do you want to proceed, yes पे क्लिक करना है एंड आपको यहाँ पे सबमिट कर देना। अब आप इसमें कुछ भी मॉडिफिकेशन नहीं कर पाएंगे। तो आप भी इसी तरह से अपने मोबाइल फ़ोन से अपना फॉर्म आसानी से फिलअप कर सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी तो सब्सक्राइब बटन को हिट कर दीजिएगा। बाकी मिलते हैं अगली अपडेट के साथ अगले वीडियो में। Thank you very much.